मैं RP Singh मेरे चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम लेकर आए हैं some special type of integration और ये टाइप है हमारा कुछ इस तरह से x square plus one upon x power four plus k x square plus one d x. इसका integration इस फॉर्मेट का होगा। फिर इसी का एक अनदर फॉर्मेट होता है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है। यहाँ आपका प्लस है तो इस जगह पर माइनस हुआ। अब इस पर हम एक एग्जांपल्स लेते हैं और इसके मेथड बताते हैं कैसा इसका हम integration करेंगे। तो x square plus one upon x power four minus x square plus one d x. अब डियर आपको बता दें कि फर्स्ट स्टेप में करना क्या है। फर्स्ट स्टेप में आपको करना है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर को डिवाइड। तो हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर को डिवाइड करें तो हमको मिलेगा one plus one upon x square x square minus one plus one upon x square d x. अब जब डिवीजन हो गया तो पहले हम इस ये न्यूमरेटर के टर्म को देखते हैं कि न्यूमरेटर का टर्म हमारा क्या है। तो न्यूमरेटर का टर्म है one plus one upon x square और ये आप सोचें कि ये किस का डिफ्रेंसिएशन हो सकता है, one plus x minus one upon x का ये डिफ्रेंसिएशन है। तो हम इसको एक्स स्क्वायर को और वन अपॉन एक्स स्क्वायर को इस प्रकार अरेंज करेंगे कि ये इस फॉर्मेट में बन जाए x minus one upon x square. अगर ये माइनस होता तो हम नीचे प्लस बनाते, तब हम नीचे बनाते प्लस वन अपॉन एक्स। सिर्फ यही दो कंसेप्ट है। स्टेप फर्स्ट में आपको करना है कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर को डिवाइड करना है और सेकेंड स्टेप में अगर न्यूमरेटर में one plus one upon x square आ रहा है तो नीचे डिनोमिनेटर में आपको बनाना है x minus one upon x. अगर ऊपर one minus one upon x square आ रहा है तो आपको नीचे बनाना है x plus one upon x. यही दो कंसेप्ट है, इसी कंसेप्ट पर आपका बेस्ड है क्वेश्चन। तो आइए यहाँ पे हम लोग करते हैं। इसमें अब नीचे हम बना दिए x minus one upon x का होल स्क्वायर। अब जब इसको ओपन करेंगे a माइनस बी की आइडेंटिटी से तो हमको मिलेगा x square plus one upon x square. तो ये दो टर्म तो हमको दिख रहे हैं, एक यहाँ पे माइनस वन टर्म दिख रहा है तो अब माइनस टू आया और हमको चाहिए वन माइनस वन, तो इसमें प्लस वन को ऐड कर दें, यानी हम इसको ऐसे लिखे कि x square plus one upon x square और minus two x into one upon x और ये है हमारा जो माइनस वन। अब इसको हम सिंप्लीफाई करें तो एक्स से एक्स कैंसिल हुआ, x square plus one upon x square minus one.
ये माइनस टू और यहाँ पे है आपका माइनस वन, माइनस वन चाहिए हमको। अब यहाँ पे इतने टर्म में हम प्लस वन को ऐड कर दें तो ये हमको मिल जाएगा x square minus one plus one upon x square. अब इसको हम टी सपोज कर लें तो ये ऊपर हमको डिफ्रेंसिएशन मिलेगा। तो आइए इसको हम लोग सपोज करते हैं x minus one upon x equal to t. इसका डिफ्रेंसिएशन होगा one minus one upon one minus one plus one plus one upon x square d x equal to d t. ये डिफ्रेंसिएशन होगा। तो ऊपर का टर्म यानी न्यूमरेटर का टर्म ये हमारा रिप्लेस हो गया किस टर्म से, dt से, और इसको हम लिख देंगे dt। तो हमको मिलेगा one plus one upon x square x minus one upon x square plus one d x equal to d t upon t square plus one. और ये फार्मूला है, अब ये फार्मूला हम लोग जानते हैं कि one upon one plus x square और डी एक्स होता है tan inverse x, tan inverse x का, तो ये मिलेगा tan इनवर्स टी। तो tan inverse t plus c, अब टी की वैल्यू रख दें हम लोग tan inverse x minus one upon x plus c. अब सिंप्लीफाई बहुत इसमें ज़्यादा हम कर नहीं सकते हैं, बस इतना करेंगे कि इस एक्स एक्स को एलसीएम लेकर x square minus one upon x कर सकते हैं। अब इसी पर एक और एग्जांपल्स लेते हैं, और ये जो है कबीर जा कबीर दास की दोहा को चरितार्थ करता है, देखन में छोटा लगे घाव करे गंभीर। तो ये देखने में छोटा है बट इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट है। तरीका हमने बता दिया स्टेप फर्स्ट में आपको करना क्या है कि स्टेप फर्स्ट में, लेकिन अभी ऊपर क्या होना चाहिए, एक्स स्क्वायर प्लस वन या एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो हम इस स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ पे जो न्यूमरेटर का टर्म है यहाँ पे कुछ रीअरेंज करेंगे। तो हम यहाँ पे टू बनाते हैं, वन अपॉन टू और टू, टू को मल्टीप्लाई किया, टू को डिवाइड कर दिया। अब इस टू के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, अब वो देखते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे x square plus one minus x square minus one, नीचे हमारा वही है। तो अब ये जो integration है हमारे दो टर्म में डिवाइड हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन, यानी इतने टर्म को हम एक टर्म बना लेंगे और दूसरे टर्म को हम इसको लेकर बनाएंगे, तो ये हमारा टर्म बनेगा। अब इसी को हम इस तरह से लिख सकते हैं, one upon two x square plus one upon x power four plus one d x minus one upon two x square minus one upon x power four plus one d x. अब स्टेप फर्स्ट की शुरुआत होती है। अब ये मेरा फॉर्मेट हो गया जो हम लोगों ने इनिशियल पोजीशन पर देखा था, प्रारंभ में देखा था कौन से फॉर्मेट लेकर चल रहे हैं।
अब वो फॉर्मेट हुआ। अब इसमें हम न्यूमरेटर में एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे और डिनोमिनेटर में भी एक्स स्क्वायर को डिवाइड करेंगे। तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर को डिवाइड करते हैं। आ, अब यहाँ पे डिवीजन को हम इस तरह से लिखें one upon two one plus one upon x square x square x four था तो एक्स स्क्वायर प्लस वन था तो one upon x square d x minus one upon two one minus one upon x square x square plus one upon x square. अब यहाँ पे आपको जो मैंने बताया था उसका कंसेप्ट क्लियर होगा। अब यहाँ पे प्लस है तो प्लस है तो हमको क्या बनाना है, इसके जगह पर x minus one upon x बनाना है। और यहाँ पे one minus one upon x square है तो इसको हमको रीअरेंज करके इस फॉर्मेट में बनाना है one x plus one upon x. तो अब इसको हम कैसे रीअरेंज करेंगे वो देखते हैं हम लोग। तो देखिए one upon two one plus one upon x minus one upon x square, मैंने कहा कि यहाँ पे माइनस बनाना है, यहाँ पे प्लस बनाना है। तो देखिए one plus one upon x square upon x minus one upon x का whole square plus two d x minus one upon two integration one minus one upon x square upon x plus one upon x का होल स्क्वायर माइनस टू। अब इस, इस नीचे x minus one one upon x का डिफ्रेंसिएशन है न्यूमरेटर और x plus one upon x का डिफ्रेंसिएशन है ये न्यूमरेटर। अब इसको हम कुछ मान लेते हैं, u मान लेते हैं, तो x minus one upon x equal to u for इसके लिए ओनली फॉर integration फर्स्ट, और इसको हम integration टू नाम देते हैं। तो integration फर्स्ट के लिए x minus one upon x equal to u, अब इसको डिफ्रेंशिएट करें तो हमको मिलेगा one plus one upon x square d x equal to d. अब integration टू के लिए हम सपोज करते हैं x plus one upon x equal to v. अब इसका अगर डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो one minus one upon x square मिलेगा, तो one minus one upon x square d x equal to d v. अब ये हमारा रिप्लेस हुआ गया, ये वाला टर्म रिप्लेस हो गया डी यू से, ये वाला टर्म रिप्लेस हो गया डी वी से, और ये u और ये है v, तो हमारा integration रिप्लेस हो गया। अब one upon two d u upon u square और प्लस टू था तो उसको रूट टू का होल स्क्वायर किए, minus one upon two d v upon v square minus two था तो उसको माइनस, माइनस रूट टू का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे दो फार्मूले यूज होंगे। फार्मूला फर्स्ट है हमारा one upon a square plus x square equal to होता है वन अपॉन ए और tan inverse x by a. और दूसरा फार्मूला होता है One upon x square minus a square और d x equal to one upon two a log x minus a upon x plus a plus c, ये होता है। अब इन दोनों फार्मूलों को यूज करें तो हमको रिजल्ट मिलेगा। तो आइए one upon two, one upon a की जगह पर रूट टू है तो root two tan inverse u upon root two minus one upon two और टू ए, तो टू ये हो गया और ये की जगह पर रूट टू और log v minus root two upon v plus root two. अब हम u और v की वैल्यू पुट करते हैं तो और then simplify करेंगे तो one upon two root two tan inverse x minus one upon x root two minus one upon four root two log x plus one upon x minus root two upon x plus one upon x plus root two. अब सिंप्लीफाई करें तो एक्स को एलसीएम ले तो x square minus one upon x और ये एक्स यहाँ पे आ गया, यहाँ से एक्स स्क्वायर माइनस और ये एक्स इसमें आया तो माइनस रूट टू एक्स और प्लस वन। यही सिंपल चीज यहाँ पे करें, एक्स स्क्वायर और ये एक्स इसमें तो root two x plus one, तो then हमको मिलेगा one upon two root two tan inverse x square minus one upon root two x minus one upon four root two log x square minus root two x plus one upon x square root two x plus one plus c. ये हमारा रिजल्ट हुआ। Thank you student. Video अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।